हेलो नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। तो दोस्तों जलंधर में हो गए हमारे सारे टेस्ट हो गए, जो वीडियो कॉन्फ्रेंस थी और कुछ डॉक्यूमेंट थे, सब कुछ हो गया हमारे, सबमिट हो गए वहाँ पे। तो डॉक्टर ने बोला आप ऐसा करो एक महीने बाद आओ। एक महीने बाद हमने डेट ले ली। उस टाइम अक्टूबर नवंबर का महीना था, फाइनल कर लिया हमने, नवंबर नवंबर महीना फाइनल हो गया हमारा, तब आना आप। हमारे से पहले भी कुछ पेशेंट थे, उनका ऑपरेट होना था। फिर आ गए हम वापस हिमाचल। तो वही चलता रहा मेरा प्रोसेस डायलिसिस का, जाना पड़ता था हफ्ते में दो बार जाता रहा। जब मैं जैसे दस पंद्रह बीत गए तो दस पंद्रह दिन बीत गए। फिर एक बार जब मैं डायलिसिस करवा के पहुंचा घर तो ऐसा लगा उन्हें गले में खराश लगी उन्हें, खराश और थकावट। थकावट तो पहले भी ज़्यादा होती थी पर उससे ज़्यादा बढ़ गई थकावट, थोड़ी सांस फूल रही थी। मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, मैं चलो ये गले में खराश हो रही है, कुछ खांसी सी वगैरह आ रही है, ठंड का मौसम है, मैंने ऐसे सोचा। उस टाइम कोविड था बहुत ज़्यादा, सेकंड वेव थी, और उस और सेकंड वेव ऐसी थी ऑक्सीजन में दिक्कत आ रही थी, बंदे की ऑक्सीजन ही कम हो रही थी। तो मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और फिर हो गया मेरे को कोल्ड हो गया, जुकाम हो गया, फिर फीवर हो गया। ऐसे दो तीन मतलब वीक हफ्ते बीत गए। तो मैं दवाई वगैरह खाता रहा, कोई डोलो खाता रहा, कोई पैरासीटामोल, पर कुछ असर नहीं हुआ। दो, दो एक दो दिन होता था असर, वैसे प्रोसेस खांसी होनी ज़्यादा और चेस्ट पेन। फिर मेरे माइंड में ये मतलब वो बात आ नहीं रही थी कि कोविड हो चुका है। कोविड के सिम्टम है भाई, टेस्ट भी चला जाता है जीभ का और ना की स्मेल भी, ना स्मेल स्मेल का पता लगता है क्या रखा है सामने, ना टेस्ट का पता लगता है, जो खा रहे कुछ पता नहीं लगता। वो भी हो गया मेरे को, तब भी मेरे को मतलब महसूस नहीं हुआ कि कोविड हो गया है। फिर जैसे मेरे से ऐसी दिक्कत ज़्यादा हो गई, जैसे मेरे से मतलब सांस फूलने लगी, चला नहीं जा रहा ढंग से, और आंखों में अंधेरा सा छाने लगा और चेस्ट पेन ज़्यादा हो गया। तो फिर किया हमने डॉक्टर को कॉल, फिर हम पहुंच गए ऑपरेशन, जहाँ ऑपरेशन था मेरा। फिर जाते उन्होंने को एक टेस्ट लिया मेरा, डेंगू टेस्ट। डेंगू टेस्ट ऐसा होता है, उसके सिम्टम ये होते हैं कि जोड़ों में पेन होता है और चला नहीं जाता बंदे से, ऐसे ऐसे कुछ सिम्टम आते आते हैं बॉडी में। तो डेंगू टेस्ट जो फिर डेंगू टेस्ट हुआ तो उसमें तो कुछ नहीं आया, बिल्कुल रिपोर्ट ओके थी। डॉक्टर ने बोला रिपोर्ट कुछ नहीं, मैं सारे टेस्ट हो गए वहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं आया। फिर हमारा हमारा एक टेस्ट होना था मेरा सीटी स्कैन, फिर उससे लग गया भाई पता। जैसे रिपोर्ट आई तो डॉक्टर ने रिपोर्ट देख के ही बोल दिया कि कोविड हो गया है। बस ऐसे रिपोर्ट देखे, रिपोर्ट देख के बोल दिया ना वो किया, वो नाक में क्या घुसाते हैं सुइयाँ वगैरह, वो कुछ नहीं किया, सिर्फ रिपोर्ट ही देखी, फिर सीधा मुंह पे बोल दिया कोविड हो चुका है। मैं मैं तो शॉक्ड हो गया। फिर फिर तो माइंड में वही सवाल आ रहे थे कि अब टिकट कट चुका है ऊपर का, भगवान भी नहीं चाहता कि रजत तेरा ऑपरेशन हो, और फैमिली मम्मी पापा सब ऐसे हो गए मतलब शॉक्ड हो गए कि क्या हो गया मतलब एक साल आठ महीने इसको कुछ नहीं हुआ। मैं डायलिसिस होती थी और ऐसे कुछ नहीं हुआ मतलब पहले जब दो हज़ार बीस में हुआ था मेरे ऊपर अटैक तो उस टाइम भी फास्ट वेव थी, तब भी इसको कुछ नहीं हुआ। और ऑपरेशन का टाइम आया, एक महीने बाद ऑपरेशन है तो इसको कोविड हो गया। तो भगवान भी क्या चाहता था हमसे उस टाइम, पता नहीं क्या परीक्षा हो रही थी उस टाइम, क्या कर्म थे हमारे। तो मैंने तो फिक्स कर लिया भाई माइंड में, अब तो कट चुका है टिकट ऊपर का, अब जाना ही पड़ेगा। फिर भेज दिया डॉक्टर ने, कर दिया मेरे को शिफ्ट आईसीयू में। आईसीयू में भाई हालत हो गई ख़राब, इतनी हालत, वो वो भाई सबसे बड़ी परीक्षा थी मेरी लाइफ की, सबसे बड़ी परीक्षा मानता हूँ मैं उसको ज़िंदगी की, क्योंकि वो मैं ही जानता हूँ क्या हुआ उस टाइम उस टाइम वहाँ पे। आईसीयू में डॉक्टर ने पूरी रिपोर्ट देखी, ऐसा वो डायलिसिस मेरी वहीं पे हुई, पर वो भेज दिया मेरे को आइसोलेट किया फिर पाँच दिन। फिर पापा से एक मत कागज़ दिया, उसके ऊपर पहले साइन ले लिए कि कुछ भी हो सकता है। फेफड़े में, पूरी फेफड़े में, चेस्ट में कोविड मतलब जो कोविड के, कोविड फैल चुका है, बहुत ज़्यादा कोविड हो चुका है। क्योंकि मेरी खांसी बंद नहीं हो रही थी भाई, और सांस सांस के मेरी चेस्ट पेन ज़्यादा ही था। सोते रहना, जैसे मैं सोया हूँ, कुछ खा रहा हूँ तब भी पेन होना, कुछ खाया नहीं जाना ढंग से, पिए नहीं जाना ढंग से, और गले में खराशी होनी, और स्मेल कुछ नहीं आनी, ना स्मेल ना टेस्ट, क्या खा रहा हूँ कुछ पता नहीं, पानी की तरह स्वाद, ना स्मेल का तो कुछ पता नहीं था। दो महीने मेरे को स्मेल नहीं आई थी, ना टेस्ट आया था कुछ भी। ये कोविड के सिम्टम है भाई। जाती ऑक्सीजन लेवल चेक किया, फिर मेरा सबसे अच्छा एडवांसेस ये था भाई कि मेरा ऑक्सीजन लेवल अच्छा था 98 था उस, तब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अगर उस ऑक्सीजन लेवल कम होता तो शायद इस वक्त मैं आपके सामने वीडियो कभी भी बना नहीं पाता, पता नहीं कौन सी दुनिया में होता। पर मेरे को मेरा ऑक्सीजन अच्छा था, 98 था मेरा। और बस मेरे को ये थी चेस्ट पेन, पर पहले साइन ले लिए, फिर कुछ ऐसे ऐसे बोला कि कुछ भी हो सकता है। फिर बंद, फिर बंदे के माइंड में तो एक ही सवाल आता है कि अब तो जाने का हो गया है, मतलब भगवान भी चाहता कि इस बंदे का ऑपरेशन हो। पाँच ही दिन रखा उन्होंने मेरे को, आइसोलेट किया। तीसरे दिन मैं बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल हो गया ओके। खांसी भी कम हो गई और चेस्ट पेन भी कम हो गया। फिर डॉक्टर ने कुछ बताया कि ऐसे ऐसी मतलब कुछ कंडीशन आपको फॉलो करना पड़ेगी, दूर रहना है, मास्क लगा के रखना है, जैसे अपने डायलिसिस करवाने जाना है जहाँ अपने हिमाचल में, तो बिल्कुल सेफ्टी से जाना है, ढंग से जाना है, बिल्कुल सैनिटाइज करनी है बॉडी, हाथ पैर बिल्कुल बिल्कुल मतलब मास्क वगैरह लगाना है बॉडी, किसी से टच नहीं होना है, जिस जिस किसी तीसरे बंदे को खांसी है जुकाम है उससे मतलब दो एक दो मीटर दूरी बना के रखना है। और घर में बिल्कुल कमरे में अलग अलग कमरा, कोई आपको खाना देने आ रहा है बाहर से उससे बस मतलब दरवाजे पे ही खाना पकड़ना है बस, कोई एंट्री नहीं देनी उन्हें, ऐसे ऐसे कुछ बोला डॉक्टर ने। और भाई हालत ख़राब होगी। तो आप खुद सोचो यार, वो जिस बंदे ने <laughs> एक एक साल आठ महीने डायलिसिस करवाई, उसको उस टाइम कुछ नहीं हुआ। चलो डायलिसिस तो करवाना पड़नी थी, वो तो एक किडनी पेशेंट की रियलिटी है, ज़िंदा रहना है तो। पर भाई जो इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो गई, उससे भी बड़ी प्रॉब्लम हो गई ना, वो क्या था, वो भगवान भी क्या चाहता था हमसे। वो ज़िंदगी की मेरी सबसे बड़ी परीक्षा थी भाई, सबसे बड़ी परीक्षा। क्योंकि कोविड, जिस बंदे को कोविड हुआ है ना भाई, वो ही समझ सकता है भाई कि कोविड क्या होता है। क्योंकि कोविड में भाई कुछ पता नहीं लगता, बॉडी क्या कुछ भी काम नहीं करता, ना माइंड काम करता, कुछ काम नहीं करता, हालत ख़राब हो जाती है। तो ऐसी ऐसी दिक्कतें फेस करना पड़ी भाई। चलो दोस्तों, होती रहेगी आपके आ, आपसे बात, तो करना अपने भाई को सपोर्ट। jai hind jai Bharat.